नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस के लिए नया पोर्टल जारी हो चुका है, यानी कि अब आपको एडमिशन के समय ही छात्रवृत्ति का फॉर्म भरना होगा। और छात्रवृत्ति का नियम है, जो पहले फॉर्म भरेगा उसे पहले छात्रवृत्ति मिलेगी और जो बाद में फॉर्म भरेगा उसे बाद में छात्रवृत्ति मिलेगी। छात्रवृत्ति नियम दो हज़ार बाईस तेईस में कुछ अपडेट किए गए हैं, फ्रीशिप कार्ड लागू किए गए। इस बार छात्रवृत्ति में स्टूडेंटों की बायोमेट्रिक भी की जाएगी, यानी कि महीने में एक बार कॉलेज में आकर स्कॉलरशिप पोर्टल पर बायोमेट्रिक से अटेंडेंस देनी होगी। छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस से जुड़े हुए हर नियम की जानकारी आज हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस में ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाएगा, फ्रीशिप कार्ड के लिए किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, फ्रीशिप कार्ड क्या है, इसका फायदा आपको कैसे मिलेगा, ये सारी जानकारी आज हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप एक विद्यार्थी हैं, छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस में कितने रुपए आपको मिलेंगे। तो आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बता दें छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस के नए पोर्टल के अनुसार नए नियम क्या लागू किए गए, किस तरह से फॉर्म भरा जाएगा।
छात्रवृत्ति लेने के लिए आपके पास जन आधार कार्ड होना चाहिए। साथ ही छात्रवृत्ति लेने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी डॉक्यूमेंट है वो है आय प्रमाण पत्र। अगर आपने आय प्रमाण पत्र नहीं बनवाया है तो दो हज़ार बाईस तेईस का ये लेटेस्ट आय प्रमाण पत्र का फॉर्मेट आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे। इस आय प्रमाण पत्र को पिता या फिर माता या फिर पति पत्नी संरक्षक के द्वारा भरा जाएगा। जो भी विद्यार्थी है उसके पिता माता या फिर पति पत्नी संरक्षक का नाम भरा जाएगा। पिता का नाम, निवास स्थान पूरा। यहाँ पर आय का घोषणा पत्र देने वाले का पैन नंबर देना होगा, बी पी एल को छोड़कर आधार नंबर, भामाशाह नंबर और उसके बाद में यहाँ पर कृषि से संबंधित कितनी आय है, वेतन, पेंशन, भत्ते आदि से संबंधित कितनी आय है, अन्य स्रोतों से कितनी आय है और कुल वर्ष में कितनी आय आपने अर्जित की है। यहाँ पर आपको रुपए लिखना है, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख, डेढ़ लाख, यानी कि ढाई लाख रुपए से कम होनी चाहिए। जो भी ये फॉर्म भर रहा है उसके हस्ताक्षर, आय की घोषणा करने वाले का नाम, विद्यार्थी के साथ में क्या संबंध है, पिता, पत्नी, पुत्र जो भी है वो यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दो उत्तरदायी व्यक्तियों के हस्ताक्षर करवाने होंगे। उत्तरदायी व्यक्तियों में आपके ग्राम पंचायत के सरपंच, वार्ड पार्षद या फिर आपके स्कूल के हेडमास्टर के द्वारा दो व्यक्तियों के द्वारा यहाँ पर हस्ताक्षर करवाने हैं, मोहर भी लगवानी है और भी मोबाइल नंबर लिखवाने हैं। उसके बाद में जो भी ये फॉर्म भर रहा है उसका नाम, उसके पिता का नाम और वार्षिक आय रुपयों में और अक्षरों में यहाँ पर लिखना है। उसके बाद में यहाँ पर हस्ताक्षर करवाने हैं। जो भी शपथ ले रहा है, जिसके भी नाम से ये आय प्रमाण पत्र बन रहा है, उसी के हस्ताक्षर होंगे। उसके बाद में यह है प्रारूप भाग चार। यहाँ पर जो भी फॉर्म भर रहा है उसका नाम, पिता का नाम, आयु, निवासी और ये हस्ताक्षर होंगे प्रमाणीकरण करने वाले अधिकारी के।
यहाँ पर लिस्ट दी गई है, इनमें से कोई भी हो सकता है। तो साथियों सबसे पहले आपको ये एक पेज वाला आय प्रमाण पत्र बनवा लेना है। और अब हम आपको बताने वाले हैं छात्रवृत्ति नवीन पोर्टल दो हज़ार बाईस तेईस में किस तरह से फ्रीशिप कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, किस तरह से ऑनलाइन छात्रवृत्ति के लिए फॉर्म भरा जाएगा, वहीं छात्रवृत्ति कितने रुपए मिलती है। आपको अपनी S S O I D और पासवर्ड लगाकर एस एस ओ पर लॉगिन हो जाना है। उसके बाद में डैशबोर्ड इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप सर्च करना होता है, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर क्विक सर्च का एक ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप टाइप करना है। जैसे ही आप स्कॉलरशिप टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा scholarship C E T A D और दूसरा है स्कॉलरशिप एस जे ई। यहाँ पर दो पोर्टल दिए गए हैं, दो ऐप दिए गए हैं। आपको दूसरे वाला सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि दूसरे वाले पर क्लिक करना है। स्कॉलरशिप एस जे ई पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो स्कॉलरशिप पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने छात्रवृत्ति के लिए कब कब ऑनलाइन फॉर्म भरे हैं उन सब की जानकारी डैशबोर्ड में मिल जाएगी। और यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं इस विद्यार्थी के द्वारा दो हज़ार सत्रह अठारह से लेकर इक्कीस बाईस तक लगातार छात्रवृत्ति के फॉर्म भरे जा रहे हैं। अब सवाल है कि इनको छात्रवृत्ति कितनी मिली है, ये भी हम आपको प्रूफ दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले हमें यह जान लेना जरूरी है कि छात्रवृत्ति के लिए प्रक्रिया क्या होती है। सबसे पहले फॉर्म सबमिट होता है, उसके बाद में कॉलेज से वेरीफाई किया जाता है, उसके बाद में संबंधित जिले की ऑफिस से वेरीफाई किया जाता है, उसके बाद में हेड ऑफिस छात्रवृत्ति के द्वारा वेरीफाई किया जाता है और उसके बाद में पेमेंट किया जाता है। और सबसे पहले हम आपको दिखाने वाले हैं फ्रीशिप कार्ड किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। फ्रीशिप कार्ड का यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। जैसे ही आप फ्रीशिप कार्ड के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपसे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगे जाएंगे, यानी कि N S P application I D, national scholarship portal पर रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। अगर आपका नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं है तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पर आपके N P S application I D number type करके सबमिट करना होता है। तो चलिए हम आपको बता दें कि एन पी एस पर किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। यहाँ पर है forget N P S application I D. जैसे ही आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, अप्लाई फॉर फ्रेश पर क्लिक करना है या फिर अप्लाई फॉर रिन्यूअल पर क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। एक और महत्वपूर्ण जानकारी आपको बता दें कि ये फ्रीशिप कार्ड केवल एस सी कैटेगरी के स्टूडेंटों के लिए लागू किया गया है, यानी कि जो स्टूडेंट एस सी कैटेगरी में है उन्हीं को एडमिशन के टाइम फीस में छूट दी जाएगी, यानी कि इनका एडमिशन स्कॉलरशिप बेसिस पर हो सकता है। जब इनको स्कॉलरशिप मिले तब ये फीस जमा करवा सकते हैं। यहाँ पर नेशनल स्कॉलरशिप न्यू रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे।
जैसे educational document, bank account detail, Aadhaar number आदि डॉक्यूमेंट्स की आपको रजिस्ट्रेशन करते समय जरूरत रहेगी। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको एजुकेशन सर्टिफिकेट लगाना है, साथ ही डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि मूल निवास प्रमाण पत्र, scholarship category, name of student दसवीं की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए, email I D, bank account detail और आइडेंटिफिकेशन डिटेल में यहाँ पर आधार कार्ड नंबर लगा सकते हैं। साथियों एक बार फिर से आप सभी को बता दें कि अगर आप ये पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके ही रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद में यहाँ पर टर्म्स और कंडीशन दिए गए, इसे सेलेक्ट कीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया। यहाँ पर scholarship scheme for S C student for financial year दो हज़ार बाईस तेईस, यानी कि यहाँ पर केवल उन्हीं का रजिस्ट्रेशन हो रहा है जो एस सी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, उन्हीं के द्वारा ये रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले स्टेट का नाम, उसके बाद में छात्रवृत्ति आपको कौन सी चाहिए, पोस्ट मैट्रिक या फिर प्री पोस्ट मैट्रिक, उसके बाद में छात्र का नाम, स्कीम का टाइप क्या है, उसके बाद में कैटेगरी और उसके बाद में इनकम कितनी है यानी कि तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार जो भी है, उसके बाद में जन्म तारीख, उसके बाद में लिंग क्या है, मेल फीमेल, मोबाइल नंबर, यहाँ पर ईमेल आईडी और यहाँ पर संस्था का राज्य का नाम यानी कि आपकी जो स्कूल कॉलेज है वो कौन से राज्य में है, उसके बाद में जिला कौन सा है और उसके बाद में संस्था का नाम क्या है और उसके बाद में यहाँ पर कोर्स का नाम सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि आप इस कॉलेज में क्या पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर बैंक के I F S C code और दोबारा से बैंक के I F S C code type कर देना है। उसके बाद में बैंक अकाउंट नंबर टाइप करना है, दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर टाइप करना है। उसके बाद में पहचान विवरण, यहाँ पर आपको आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है और आधार नंबर अगर पूछे जाए तो यहाँ पर आधार नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपके ये कैप्चा कोड टाइप करेंगे और उसके बाद में लास्ट में आपको एक सबमिट बटन मिलेगा। साथियों ये हमने आपको जो फॉर्मेट भरकर दिखाया ये केवल और केवल एग्जाम्पल के रूप में कर दिखाया गया, आपको सही सही जानकारी भरना है। हमने केवल आपको तरीका बताया कि किस तरह से भरा जाएगा। जैसे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिलेगी, वो आईडी टाइप कीजिए और सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपका फ्रीशिप कार्ड है वो बनकर तैयार हो जाएगा। उसके बाद में अगर आपको स्कॉलरशिप दो हज़ार बाईस तेईस के लिए नया फॉर्म भरना है तो न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर भी आपको N P S application I D type करनी होगी और ये एप्लीकेशन आईडी नंबर केवल यहाँ पर फिलहाल एस सी कैटेगरी के स्टूडेंटों से पूछी जा रही है, मांगी जा रही है। अगर आप अन्य कैटेगरी से हैं तो आपके सामने नया फॉर्म ओपन हो जाएगा और आप आसानी से जन आधार कार्ड के थ्रू फॉर्म भर सकेंगे। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि छात्रवृत्ति कितनी मिलती है। चलिए हम बात करने वाले हैं दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितनी छात्रवृत्ति मिली थी।
इस विद्यार्थी के द्वारा लगातार पांच सालों से फॉर्म भरे जा रहे हैं और इस विद्यार्थी की हम बात करें तो इनको छात्रवृत्ति मिली है पच्चीस हजार रुपए। यहाँ पर आपको भुगतान स्वीकृति संख्या मिल जाएगा, बिल नंबर भी मिल जाएगा, कब मिली है ये डेट भी यहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों छात्रवृत्ति मिलने का ये तरीका है और इस तरह से आपको छात्रवृत्ति मिलती है। तो साथियों ये तो था आज का हमारा वीडियो छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस के लिए फ्रीशिप कार्ड के लिए किस तरह से नेशनल पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया जाता है, कितनी छात्रवृत्ति मिलती है। एक बार फिर से आप सभी को बता दें कि छात्रवृत्ति दो हज़ार बाईस तेईस के लिए B P L, state B P L, Antyodaya ration card धारक परिवार के विद्यार्थी ही छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर S C S T category या फिर विधवा, तलाकशुदा महिला या स्वयं या फिर उनके बच्चे भी छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और छात्रवृत्ति ले सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने धन्यवाद साथियों, thanks for watching.